आज हम आपको कब्ज़ की चार होम्योपैथिक दवाई के बारे में जानकारी दूंगा जो बहुत ही कारगर है, जिसे यूज करने के बाद आपको दूसरे दिन से आराम मिलना शुरू हो जाएगा। तो इसे जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। HOMEOPATHIC At Home में आपका स्वागत है। मैं Avishek kumar। आज हम आपको कब्ज़ के बारे में बताएंगे। कब्ज़ की समस्या आजकल आम हो गई है। ज़्यादातर लोगों में कब्ज़ कब्ज़ की समस्या से परेशान होते होते हैं, इसके लिए जिसके कारण पेट सही से साफ नहीं होता है और टॉयलेट में देर तक बैठना पड़ता है। इससे निजात पाने के लिए मेरे चार होम्योपैथिक दवाई का इस्तेमाल करें, जिसके इस्तेमाल से आपको तुरंत आराम मिलेगा और जल्द से ये बीमारी ठीक हो जाएगी। कब्ज़ की समस्या होने पर रोगी को हमेशा पेट फूला रहना, डकार आना, गैस बनना, पेट में भारीपन, सर चकराना, उल्टी होना आदि प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो इन बीमारी से बचने के लिए आप मेरे चार होम्योपैथिक दवाई का इस्तेमाल करें, फिर देखेंगे आपका पेट बिल्कुल साफ हो गया है, आप रिलैक्स महसूस करें। अगर आप कब्ज़ की बहुत सारी दवाएं खा खा के परेशान हो गए हैं तो एक बार मेरे इन चारों दवाइयों का इस्तेमाल करके देखें, उसके बाद आपको आराम मिलेगा और जल्द से ही ठीक हो जाएगा। यह एक गारंटेड दवा है। तो आइए चलते हैं हम पहली दवाई की ओर। तो पहली दवाई का नाम है Opium 200 ch। इसे इस्तेमाल करने का तरीका है, सुबह में 2 बूंद जी पर डालें और यह काफ़ी लाभदायक है। और दूसरी दवाई का नाम है plumbum metallicum 200 ch और इसको यूज करने का तरीका है, शाम में जी पर 2 बूंद डालें। और तीसरी दवाई का नाम है बायोकेमिक 4 नंबर। इसको यूज करने का तरीका है, 6 गोली दिन में 3 बार चूसना है। और चौथी दवाई का नाम है Laxilex--Y, जो विजल कंपनी बनाती है। यह बहुत ही लैक्सेटिव है, है कारगर लैक्सेटिव है और इसको यूज़ करने के करेंगे तो आप पाएंगे कि अगले दिन ही आपका पेट साफ हो गया है। तो हम इसको बताते हैं यूज करने का तरीका। 2 गोली रात में सोते के समय गुनगुने पानी के साथ लें। अगर बच्चों को कब्ज हो रहा है तो इसकी मात्रा आधी कर दें, जैसे Opium 2 bund की जगह 1 bund, plumbum metallicum 2 bund की जगह 1 bund, बायोकेमिक 6 गोली की जगह 3 गोली और लेक्सोस ये और Laxilex--Y जो 2 गोली की जगह 1 गोली रात में सोने के पहले दें बच्चों को, तो बच्चों को भी कब्ज में आराम मिलेगा। ये चारों दवाई का इस्तेमाल करने से आपको दूसरे दिन से ही फ़ायदा लगने लगेगा और रेगुलर 1 महीना 2 महीना इस्तेमाल करेंगे तो आपका कब्ज जल्द से ही ठीक हो जाएगा। चाहे कब्ज नया हो, चाहे पुराना हो, हो चाहे एक महीना पुराना, दो महीना पुराना, कितना भी पुराना कब्ज हो, ये कब्ज की रामबाण दवाई है। एक बार ज़रूर इस्तेमाल करके देखें, आपको आराम मिलेगा। अब कब्ज हो, होने पर क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, ये परहेज रखना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपको दवा में फ़ायदा मिलेगा। तो क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, पहले हम बताते हैं क्या खाना चाहिए। सुबह उठ के गुनगुना पानी का प्रयोग करना चाहिए, पपीता खाना चाहिए, फाइबर युक्त भोजन खाना चाहिए। और क्या नहीं बताते हैं, मैदा युक्त खाना नहीं खाना चाहिए, तला भुंजा और स्पाइसी खाना नहीं खाना चाहिए, जिससे कब्ज बने वो खाना नहीं खाना चाहिए, फल का अधिक प्रयोग करना चाहिए। अगर कब्ज आपको ठीक हो गया तो फिर ये सब खाना आप खा सकते हैं। इन सब बातों को अगर आप परहेज करेंगे तो आपको कब्ज में जल्दी आराम मिलेगा, आप जल्दी स्वस्थ हो जाएंगे। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। यह वीडियो आपकी जानकारी के लिए बनाया गया है। दवा लेने से पहले इसका प्रयोग नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।